madhyapradesh में अब हिंदुत्व के मुद्दे की एंट्री हो गई है। भाजपा का आरोप है कि कांग्रेस के बड़े नेता रामलला के दर्शन करने अयोध्या नहीं गए। कांग्रेस के नेता तो राम के अस्तित्व को ही नकारते हैं। अब इस मुद्दे पर कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक ने पलटवार करते हुए कहा कि राम मंदिर का निर्माण पूरा होगा तो दर्शन करने मंदिर जरूर जाएँगे। मोदी जी ने इतने दिनों तक रामलला को क्यों टाट के नीचे रखा? पहले ही अध्यादेश ले आते और राम मंदिर का निर्माण करते। राम मंदिर सबका है, किसी एक पार्टी का राम मंदिर नहीं है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस भाजपा के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। अब हिंदुत्व के मुद्दे की गूंज भी प्रदेश में सुनाई दे रही है। कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक ने भाजपा को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि भाजपा को केवल धर्म के नाम पर श्रेय बटोरना आता है, विकास के नाम पर भाजपा श्रेय क्यों नहीं बटोर लेती? दो करोड़ नौकरियों का क्या हुआ, उस पर भाजपा बात करे। पंद्रह लाख रुपए खाते में क्यों नहीं आए? सौ बुलेट ट्रेन की बात कीजिए, सौ स्मार्ट सिटी की बात करिए, चालीस रुपए पेट्रोल और डीजल लाने की बात कही थी, उस पर भाजपा बात करे। भाजपा केवल धर्म के नाम पर राजनीति ना करे। अयोध्या में निर्माण हो रहा राम मंदिर सबका है।
देखिए, भार, bharat में तमाम पद्धतियां चलती हैं। राम मंदिर का निर्माण होगा, क्यों नहीं दर्शन करने जाएंगे? भाई रामलला को टाट में बिठाकर इतने सालों तक मोदी जी ने क्यों रखा? अध्यादेश लाते और पहले ही राम मंदिर बना देते। अब जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है तो उसका आपको हर चीज, आपको धर्म का श्रेय बटोरना है। मैं तो कहती हूँ कि कभी विकास के नाम पर भी श्रेय बटोरिए ना। वो दो करोड़ नौकरियों की बात कीजिए, पंद्रह लाख की बात कीजिए, बुलेट ट्रेन, सौ बुलेट ट्रेन की बात कीजिए, सौ स्मार्ट सिटी की बात कीजिए, डीजल पेट्रोल को चालीस पर लाने की बात कीजिए, रुपए और डॉलर की कीमत को एक करने की बात कीजिए, उस पर कोई बात नहीं होगी, क्योंकि मोदी जी जानते हैं कि उनको अगर धर्म की आड़ नहीं लेंगे, मामा जी जानते हैं कि धर्म की आड़ नहीं लेंगे तो जनता भगा भगा के, दौड़ा दौड़ा के सत्ता से बाहर करेगी। लेकिन धर्म के नाम पर वोट मांगने की सियासत पर पूर्ण विराम लगता हुआ दिख रहा है।
कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक ने कहा कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी और कमलनाथ मुख्यमंत्री बनेंगे। कमलनाथ जी के साथ तमाम कांग्रेस के नेता रामलला के दर्शन करने अयोध्या जरूर जाएंगे।
सरकार तो यहाँ पर कांग्रेस की बनेगी और कमलनाथ जी के नेतृत्व में तमाम मंत्री, तमाम कांग्रेस के नेता, और मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि तमाम जो सनातनी हिंदू हैं वो श्री राम जी के चरणों में जाकर शीश नवाएंगे, पर कभी भी धर्म को, आस्था को, प्रभु श्री राम को ये ओछी निचले स्तर की राजनीति का हिस्सा नहीं बनाएंगे।
आप देख रहे हैं dakhal news.